हम प्रार्थना की ओर चलते हैं। धन्य यीशु राजा पिता, हम धन्यवाद देते हैं तेरे अद्भुत प्यार के लिए कि तूने अपने इकलौता पुत्र हमारे लिए इस पृथ्वी पर भेजा ताकि हम पापों की क्षमा प्राप्त करके अंत जीवन में प्रवेश करें। हम धन्यवाद देते हैं पिता ये सुंदर वचन के लिए, पवित्र आत्मा के द्वारा जो आज बोला गया है पिता, इनके हृदय में उतरने पाए। पवित्र आत्मा के द्वारा सहायता कीजिए, वचनों पे चल सके। ये वचन तीस गुना, साठ गुना, सौ गुना इनके जीवन में फलवंत होने पाए। ये वचन जितने भाई बहन सुने हैं उनका जीवन पूर्ण रूप से परिवर्तन होने पाए, अद्भुत कार्य चमत्कार वहां प्रकट होने पाए, बीमार ते नाम से चंगे होने पाए, चिंताएं जाने पाए। इनके रास्ते बंद नजर आ रहे हैं, इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ जाऊँ, क्या काम करूँ। परमेश्वर हम तुझसे प्रार्थना करते, पवित्र आत्मा के द्वारा इनकी सहायता कर, ये जिस मार्ग पे चलना चाहते हैं उस मार्ग पे उनको तू ले चल। इनकी इच्छा नहीं बल्कि तेरी इच्छा इनके जीवन में पूरी होने पाए पिता, ताकि इनका जीवन का घराना आशीषों से भरपूर होने पाए। ये वचन जहाँ भी चली है वहाँ हम छुटकारे की घोषणा करते हैं। हर एक पापी तेरी ओर फिर कर घुटनों पे आकर पापों की क्षमा प्राप्त करने वाले हो जाए, अपने मुंह से अंगीकार करने वाले हो जाए कि यीशु ही प्रभु है। यीशु के नाम में हम छुटकारे की घोषणा करते हैं, आशीष की चंगाई की घोषणा करते हैं। बीमार तेरे नाम से चंगे होने पाए, चिंताएं जाने पाए, बंधन टूटने पाए, बंद रास्ते खुलने पाए, यही हम प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना सुना, धन्यवाद। यीशु के नाम पिताजी आशीष मांगते हैं, सुंदर ग्रहण कर, आमीन।
आप सभी को आमीन।
जय मसीह की। आप सभी के लिए मैं लेकर आ गया हूँ आज का वचन। और मेरे प्रियो, 2021 में हम प्रवेश कर चुके हैं। हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु तेरे वचनों पे चलने के लिए मुझे सहायता प्रदान कर। प्रभु पवित्र आत्मा के द्वारा आपकी सहायता करेगा और आपको वचनों पे चलने के लिए पवित्र आत्मा अगुवाई करेगा। 2021 में आपको परमेश्वर पर भरोसा करना है, आपको विश्वास करना है। चिंता नहीं मेरे प्रियो, क्योंकि चिंता करके हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। हम चिंता करने के बजाय अगर हम प्रभु पर भरोसा करने वाले हो जाएं, विश्वास करने वाले हो जाएं, तो प्रभु हमारे जीवन में आश्चर्य कर्म करने के लिए तैयार है। हमारा भरोसा परमेश्वर पर होना चाहिए। हम पूरे साल हम उसके वचनों पे चलने वाले हो जाएं, हम उसकी आज्ञाओं पे चलने वाले हो जाएं। परमेश्वर हमारे जीवन में आश्चर्य कर्म करने के लिए तैयार है। अगर हमारे रास्ते बंद नजर आ रहे हैं, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है कि प्रभु मैं क्या करूं और क्या ना करूं, तो प्रभु से प्रार्थना कीजिए, वो आपको मार्ग बताएगा। आपको जिस मार्ग पे चलना होगा वो आपको मार्ग दिखाएगा। कब? जब हम उससे प्रार्थना करेंगे। भजन संहिता 143 के जब हम उसके एक पद से देखते हैं तो वहां पास परमेश्वर का वचन कहता है, भजन संहिता 143 के 8 पद, अपनी करुणा की बातें मुझे शीघ्र सुना, क्योंकि मैंने तुझ पर भरोसा रखा है।
राजा दाऊद जब यह भजन लिख रहा होगा, वह किसी समस्याओं में पड़ा होगा, वह परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा होगा, हाँ प्रभु मुझे वह मार्ग दिखा, मुझे अपनी करुणा की बातें मुझे शीघ्र सुना, क्योंकि मैं तुझ पर भरोसा रखा है। दुनिया में आपको सब छोड़ दे, अपने वादे से सब मुकर जाए, लेकिन परमेश्वर जो हमसे वादे करता है मेरे प्रियो, वो कभी टलता नहीं है। परमेश्वर का वादा अटल है। आकाश पृथ्वी टल जाएगी, लेकिन उसका वचन, उसके वादे कभी टलने के नहीं। हालेलुया। यह वचन क्या कहता है? अपनी करुणा की बातें मुझको शीघ्र सुना, क्योंकि मैंने तुझ पर भरोसा रखा है। हमारा भरोसा 2021 में परमेश्वर पर होना चाहिए। हम उसकी आज्ञाओं पे चलने वाले हो जाएं, हम उसके वचनों पे चलने वाले हो जाएं। ओ रिबा सिखराबा, हालेलुया। मेरे प्रियो, हम वचन पे चलते, उसके आज्ञाओं पे चलते हैं, तो उसके द्वारा हम आशीष को तो प्राप्त करते ही हैं इस पृथ्वी पर। इस पृथ्वी के बाद भी हम आशीष को प्राप्त करेंगे। स्वर्ग राज में हम यीशु मसीह के साथ घूमेंगे और फिरेंगे, जब हम पृथ्वी पर रहते हुए उसके आज्ञाओं पे हम चलेंगे। आगे पद कह, आगे कहता है, जिस मार्ग से मुझे चलना है वह मुझे बता दे। बहुत से लोग अपने फ्यूचर के लिए चिंता करते हैं, हम मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। वो हजारों लोगों से अपनी बातों को शेयर करेंगे कि मुझको बताइए क्या करना है। दूसरों से पूछने के बजाय हम परमेश्वर से पूछने वाले हो जाएं कि प्रभु मैं क्या करूं, मैं क्या करूं कि मैं तेरे आशीष को प्राप्त कर सकूं। यहाँ वचन कहता है, जिस मार्ग से मुझे चलना है वह मुझे बता दे। हम चाहे किसी भी क्षेत्र में हम कार्य करते हो, हमें रास्ता नजर नहीं आ रहा है, प्रभु से प्रार्थना कीजिए, वो आपको अपना मार्ग दिखाएगा, वो आपको अपना मार्ग बताएगा कि आपको कहाँ जाना है और क्या कार्य करना है। ओ हालेलुया। हमारा परमेश्वर दयालु परमेश्वर है, हमारा परमेश्वर अनुग्रहकारी परमेश्वर है, वो जीवितों का परमेश्वर है, प्रार्थना को सुनता है और उसका उत्तर भी देता है। तो हम उस पर भरोसा करने वाले हो जाएं, और जितने भरोसा करते हैं वह अपने जीवन में आशीष को प्राप्त करते हैं। हालेलुया। मसीह में आने के बाद दुख, संकट, कलेश, समस्याएं आपके जीवन में आई है, तो उस बात के प्रभु को धन्यवाद दीजिए कि हाँ प्रभु, यह दुख मेरे लिए भला था कि मैं तेरे विधियों को जान सका। ये समस्याएं मेरे जीवन में आई कि मैं तेरे वचनों को जाना, मैं तेरे वचनों के पास आया, मैं यीशु मसीह के पास आया, उसके करीब आया।
उस समस्याओं के लिए हम प्रभु को धन्यवाद देने वाले हो जाए मेरे प्रियो। हम उससे, उस समस्याओं के लिए हम उसको धन्यवाद देने वाले हो जाए। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो समस्याएं आपके जीवन में आई होंगी तो ही आप यीशु मसीह के पास आए हैं, क्योंकि उसका वचन कहता है, हे थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुमको विश्राम और शांति दूंगा। ओ हालेलुया। आप चाहे किसी भी धर्म से आए हो, किसी भी जाति से आए हो, यीशु मसीह धर्म जाति नहीं, यीशु मसीह हृदय देखता है कि आपके अंदर उसके प्रति कितना प्यार है, उसके वचनों पे चलने के लिए कितना ललक है आपके अंदर, कितना इच्छा है कि आप उस वचनों पे चल सकते हैं। बाइबल कहती है, प्राण दे तक विश्वास रख तो मैं तुझको जीवन का मुकुट दूंगा। मसीह में आए हैं, उसके वचनों पे चल रहे हैं, दुख संकट समस्याएं जब आए, मैं अक्सर कहता हूं जब आए तो समझ लेना आप मसीह के करीब जा रहे हैं, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है कोई मनुष्य जन परमेश्वर के राज में प्रवेश करे। ओ हालेलुया। वह चाहता है कि हर एक व्यक्ति में राज का अधिकारी होकर रहे, हर एक मनुष्य नरक में डाला जाए, लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं चाहता है। वह हमसे मोहब्बत करता, वह हमसे इतना प्यार करता है कि उसने अपना इकलौता पुत्र इस पृथ्वी पर भेज दिया। हालेलुया। वह नहीं चाहता है कि हम नरक के लायक बने, इसलिए यीशु मसीह को इस पृथ्वी पर भेजा ताकि जो कोई अपने पापों का अंगीकार उसके सामने आकर करे, उसके नाम लेकर पापों की क्षमा प्राप्त करे, वह अनंत जीवन का सहभागी बनाए। ओ हालेलुया। वो इस पृथ्वी पर आया है जीवन देने के लिए और बहुतायत से देने के लिए। हम उसके वचनों पे चलने वाले हो जाए। कहता है, अपनी करुणा की बातें मुझे शीघ्र सुना, क्योंकि मैं, मैं तुझ पर भरोसा रखा है। जिस मार्ग से मुझे चलना है वह मुझको बता दे, क्योंकि मैं अपना मन तेरी ओर लगाता हूँ। हालेलुया। आज आपका मन किधर है, अपने आप को जांचिए। अगर आपका मन संसारिक बातों में उलझा हुआ है तो संसारिक बातों से अपने मन को फिरा लीजिए और प्रभु की ओर अपने मन को लगाइए। वो आपको आशीषों से भरपूर करने के लिए तैयार है। इस पृथ्वी पर जीवन यापन करने के लिए हमारे जीवन जो कुछ भी वस्तुएं चाहिए वो सब कुछ परमेश्वर देने के लिए तैयार है। कैसे? जब हम उसकी ओर फिरेंगे। उसका वचन कहता है, पहले तुम मेरी ओर फिरो तो मैं तुम्हारी ओर फिरूंगा। हम उसकी ओर फिरने वाले हो जाएं, उसके पास आए, हम प्रार्थना करें सच्चे मन सच्चे दिल से, अपना मन हम उसकी ओर लगाएं। ओ हालेलुया। हम परमेश्वर की आशीष को प्राप्त करेंगे। नवा पद, हे यहोवा मुझे शत्रुओं से बचा ले, मैं तेरे ही आड़ में आ छिपा हूं।
दाऊद जब भजन को लिख रहा होगा, शत्रु उसके आगे पीछे घेर के बैठे होंगे। कुछ बातें उसको समझ में नहीं आ रही होगी, छिपने का स्थान उसके पास नहीं होगा, तो परमेश्वर से दुहाई देता है। वह भजन गाते हुए प्रभु से प्रार्थना करता है, हे यहोवा मुझे शत्रुओं से बचा ले, मैं तेरे ही आड़ में आ छिपा हूँ, क्योंकि तू एक छिपने का स्थान है, तू शरण स्थान है, तू मेरा गढ़ है। हालेलुया। हम अपने आप को जांचें मेरे प्रियो कि हम प्रभु के वचनों पे चल रहे हैं या हम नहीं चल रहे हैं। दस पद कहता है, मुझको यह सिखा कि मैं तेरी इच्छा कैसे पूरी करूं, क्योंकि मेरा परमेश्वर तू ही है, तेरा भला आत्मा मुझको धर्म के मार्ग में ले चले। हमारा परमेश्वर है, कहीं आपका परमेश्वर कुछ और तो नहीं है। आपका परमेश्वर कहीं पैसा तो नहीं है, धन दौलत तो नहीं है। बहुत से लोग अपने धन पे, अपने बल पे, जान पहचान पे, पैसे के बल पे वो घमंड करते हैं कि मेरे पास इतनी जान पहचान है, कुछ भी हो, कुछ भी हो, मैं जान पहचान के बल पे मैं वहाँ से बाहर निकल आऊँगा, मैं बच जाऊँगा। मेरे प्रियो, एक बीमारी ही काफ़ी थी दुनिया को हिलाने के लिए। क्या जान और क्या पहचान, डॉक्टर के पास अपने जा रहे हैं तो उसको जानने से इनकार कर रहा है, लाइन में उसको भी खड़ा कर रहा है। हालेलुया। इसलिए अगर हमें जान पहचान करना है तो यीशु मसीह के साथ करना है। वो हर एक परिस्थितियों में हमारी सहायता करता है। दुनिया में हर एक व्यक्ति आपको छोड़ दे, लेकिन यीशु मसीह का वचन कहता है, मैं ना तुझे छोड़ूंगा, मैं ना तुझे त्यागूंगा। जब हमारे जीवन दुख तकलीफ आता है, बुरी परिस्थिति आता है, अपने छोड़ देते हैं, दोस्त छोड़ देते हैं, लेकिन यीशु मसीह उस समय हमारे, हमारे साथ रहता है। वो हमें नहीं छोड़ता है। उसके सामने हर एक व्यक्ति बराबर है, क्या अमीर, क्या गरीब, क्या छोटे, क्या बड़े, जितने उसको दिल से पुकारते हैं परमेश्वर उनके बीच में वास करता है। ओ हालेलुया। हम उससे प्रार्थना करने वाले हो जाए दिल की गहराई से। परमेश्वर आपके बीच में उपस्थित है। जिस परमेश्वर अंधे को आंखें दिया, लंगड़ों चलाया, मुर्दों को जिलाया, कोढ़ियों को शुद्ध किया, वही परमेश्वर आपके जीवन में भी कार्य करने के लिए तैयार है। हालेलुया। जिस परमेश्वर ने, जिस परमेश्वर ने लाजर को जिलाया, वही परमेश्वर आपके जीवन में भी आशीष देने के लिए तैयार है।
बाइबल कहता है हम विश्वास करेंगे और अपने जीवन में आश्चर्य कर्म को देखेंगे। जो बीमारी आपके जीवन में आई है, जो समस्याएं आपके जीवन में आई है, वह आपके हानि के लिए नहीं है, वह आपके लाभ के लिए है। हालेलुया। हम प्रभु की महिमा सच्चे मन सच्चे दिल से करने वाले हो जाए। परमेश्वर हमारे जीवन में आश्चर्य कर्म करने के लिए तैयार है। परमेश्वर वचनों को द्वारा हम सबको आशीष प्रदान करें। आइए हम प्रार्थना की ओर चलते हैं। धन्य यीशु राजा पिता, हम धन्यवाद देते हैं तेरे अद्भुत प्यार के लिए कि तूने अपने इकलौता पुत्र हमारे लिए इस पृथ्वी पर भेजा ताकि हम पापों की क्षमा प्राप्त करके अंत जीवन में प्रवेश करें। हम धन्यवाद देते हैं पिता ये सुंदर वचन के लिए, पवित्र आत्मा के द्वारा जो आज बोला गया है पिता, इनके हृदय में उतरने पाए। पवित्र आत्मा के द्वारा सहायता कीजिए, वचनों पे चल सके। ये वचन तीस गुना, साठ गुना, सौ गुना इनके जीवन में फलवंत होने पाए। ये वचन जितने भाई बहन सुने हैं उनका जीवन पूर्ण रूप से परिवर्तन होने पाए, अद्भुत कार्य चमत्कार वहां प्रकट होने पाए, बीमार तेरे नाम से चंगे होने पाए, चिंताएं जाने पाए। इनके रास्ते बंद नजर आ रहे हैं, इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कहाँ जाऊँ, क्या काम करूँ। परमेश्वर हम तुझसे प्रार्थना करते, पवित्र आत्मा के द्वारा इनकी सहायता कर, ये जिस मार्ग पे चलना चाहते हैं उस मार्ग पे उनको तू ले चल। इनकी इच्छा नहीं बल्कि तेरी इच्छा इनके जीवन में पूरी होने पाए पिता, ताकि इनका जीवन का घराना आशीषों से भरपूर होने पाए। ये वचन जहाँ भी चली है वहाँ हम छुटकारे की घोषणा करते हैं। हर एक पापी तेरी ओर फिर कर घुटनों पे आकर पापों की क्षमा प्राप्त करने वाले हो जाए, अपने मुंह से अंगीकार करने वाले हो जाए कि यीशु ही प्रभु है। यीशु के नाम में हम छुटकारे की घोषणा करते हैं, आशीष की चंगाई की घोषणा करते हैं। बीमार तेरे नाम से चंगे होने पाए, चिंताएं जाने पाए, बंधन टूटने पाए, बंद रास्ते खुलने पाए, यही हम प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना सुना, धन्यवाद। यीशु के नाम पिताजी आशीष मांगते हैं, सुंदर ग्रहण कर, आमीन, आमीन और आमीन। हालेलुया। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए ताकि और भाई बहन लोग यीशु मसीह को जान सके। God bless you.